Quant mutual fund का अगर मैं पूरे फंड का कैटेगरी देखूं तो यहाँ पे करीबन 25 से 27 कैटेगरी का फंड Quant Mutual Fund के पास है। इन सारे फंड में अगर मैं पिछले एक महीने का रिकॉर्ड देखूं तो करीबन 12 से 13 फंड ने अपने कैटेगरी एवरेज और बेंचमार्क के परफॉर्मेंस को बीट किया है। करीबन 14 से 15 जो फंड हैं उनका परफॉर्मेंस बेंचमार्क से कमजोर देखने को मिला है। अब मैं पिछले एक महीने का डाटा क्यों आपके सामने रखा? Quant Mutual Fund के लिए एक बैड न्यूज सुनना पड़ा था, सेबी के साइड से इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट हुआ था और इस न्यूज के चलते बहुत ही उठा पटक Quant Mutual Fund में देखने को मिला। अब इस एक महीने में हमें यह देखने को मिला कि अधिकतर फंड्स का परफॉर्मेंस कमजोर रहा है, लेकिन सबसे ज्यादा पैसा किस कैटेगरी के फंड में लग रहा है? अगर मैं Quant Mutual Fund की बात करूं, quant small cap, quant mid cap, quant flexi के फंड, क्वांट एक्टिव फंड, इनमें पैसा सबसे ज्यादा लगा हुआ है। अगर आप Quant Mutual Fund में जाके चेक करोगे कि सबसे ज्यादा एयूएम के साथ कैसे फंड्स है, तो इन सारे फंड का नाम आपके सामने आएगा। अब पिछले एक महीने में अगर देखोगे तो इन सारे फंड का जो रिटर्न है वो काफी कम रहा है। जैसे कि अगर मैं क्वांट मिड कैप की बात करूं तो नेगेटिव 0.26% का रिटर्न है, जबकि बेंचमार्क में यहाँ पे 1.76% का रिटर्न है। क्वांट एक्टिव फंड में भी मामूली सा रिटर्न है 0.56, जबकि बेंचमार्क में 3% के करीब में रिटर्न है। क्वांट स्मॉल के फंड में 1.38% का रिटर्न है, जबकि बेंचमार्क में यहाँ पे 2.68% का रिटर्न है। क्वांट फ्लेक्सी के फंड की बात करूँ तो यहाँ पे 2.7% का रिटर्न है, जबकि बेंचमार्क का रिटर्न 3.15% है। It means कि जो 3 से 4 पसंदीदा फंड है इन्वेस्टर के, उनका परफॉर्मेंस पिछले एक मंथ में कमजोर देखने को मिला है। लेकिन आज इन सारे फंड में से सबसे ज्यादा पॉपुलर फंड के बारे में बात करें और क्यों इस Mutual Fund के एनएवी में बहुत बड़ा चेंजेस देखने को नहीं मिल रहा है और क्यों इस Mutual Fund का एनएवी काफी हमें स्लो देखने को मिला। किस Mutual Fund की बात कर रहा हूं? सबसे पसंदीदा इस एएमसी का जो फंड है वो Quant Small Cap Fund है। सबसे ज्यादा एयूएम इसी फंड में देखने को मिला है। तो आज हम quant small cap mutual fund के बारे में बात करें, जानेंगे कि ऐसे सिचुएशन पे क्या अब quant small cap mutual fund को कंटिन्यू करना चाहिए, क्या-क्या रीजंस हैं जिसके चलते quant small cap mutual fund का आंकड़ा कमजोर देखने को मिल रहा है और आने वाले समय में Mutual Fund इन्वेस्टर को क्या डिसीजन लेना चाहिए। Quant small cap mutual fund की बात करूं तो देखो, सबसे पहले हम शॉर्ट ड्यूरेशन का रिटर्न देखेंगे, क्योंकि देखो बहुत ऐसे इन्वेस्टर हैं ये मानते हैं कि जब से इन्वेस्टिगेशन सेबी के साइड से स्टार्ट हुआ है तब से इस Mutual Fund का रिटर्न कमजोर देखने को मिला है।
बहुत ही स्लो परफॉर्मेंस शो कर रहा है। इसी और इसीलिए मैं शॉर्ट ड्यूरेशन का डाटा आपके सामने रखना चाहता हूं। तो सबसे पहले अगर आप देखोगे तो एक मंथ का जो रिटर्न है क्वांट स्मॉल के फंड का वो 2.20% का रिटर्न है, थ्री मंथ में 8.70% का रिटर्न है और सिक्स मंथ में 19 से 20% का रिटर्न है। अगर मैं निफ्टी स्मॉल कैप 250 की बात करूं तो स्मॉल कैप 250 को ये पछाड़ नहीं रहा है। अगर मैं स्मॉल कैप कैटेगरी की बात करूं तो स्मॉल कैप कैटेगरी को भी ये पछाड़ नहीं रहा है और रिटर्न कम देखने को मिला है। It means कि शॉर्ट ड्यूरेशन में इस Mutual Fund का परफॉर्मेंस कमजोर रहा है। लेकिन हम वन बाई वन मंथ का यहाँ पे डेटा देखेंगे, बारह से बारह महीने में इस Mutual Fund ने बेंचमार्क को और कैटेगरी एवरेज को कितने बार पछाड़ा है। देखो आंकड़े आपके सामने हैं। जून 2023 की बात करूं तो देखो ये बेंचमार्क को भी पछाड़ रहा है और कैटेगरी एवरेज को भी पछाड़ रहा है। अगर मैं अगस्त 2023 में आंकड़ा देखूं तो कमजोर पड़ता हुआ देखने को मिला है। ठीक वैसे ही अगर सितंबर 2023 की बात करूं तो यहाँ भी कमजोर देखने को मिल रहा है, ना ही बेंचमार्क को बीट कर रहा है और ना ही कैटेगरी एवरेज को। ठीक अगर मैं अक्टूबर 2023 की बात करूं तो यहाँ भी कमजोर देखने को मिला है, क्योंकि देखो गिरावट ज्यादा हुआ है और बेंचमार्क और कैटेगरी एवरेज में गिरावट कम हुआ है। जब नुकसान ज़्यादा देखने को मिल रहा है और कैटेगरी एवरेज से और बेंचमार्क से, तो वो भी एक नेगेटिव पॉइंट माना जाएगा। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो अगस्त 2023, सितंबर 2023 और अक्टूबर 2023 में इस Mutual Fund का परफॉर्मेंस कमजोर रहा। ठीक अगर मैं नवंबर 2023 की बात करूं तो इस Mutual Fund ने अच्छा परफॉर्मेंस दिया है। यहाँ पे दिसंबर 2023 में भी अच्छा डाटा देखने को मिल रहा है। जनवरी 2024 का भी डाटा काफ़ी स्ट्रॉन्ग देखने को मिला है। अगर फरवरी 2024 की बात करूं तो यहाँ भी स्ट्रॉन्ग परफॉर्मेंस रहा है। मई 2024 में भी यहाँ पे भी मायूसी हमें देखने को नहीं मिला है, नेगेटिव रिटर्न है, लेकिन हाँ अगर आप देखोगे तो कैटेगरी एवरेज और बेंचमार्क के आसपास ही रहा है। ठीक अगर मैं अप्रैल 2024 की बात करूं, यहाँ भी परफॉर्मेंस अच्छा रहा है। मई 2024 में भी परफॉर्मेंस अच्छा देखने को मिला है। आंकड़ा जो बिगड़ता हुआ नजर आया है जून 2024 में हमें यहाँ पे पिछड़ता हुआ नजर आया है Mutual Fund. तो अगर मैं लास्ट 11 से 12 मंथ का डेटा देखूं तो एक तो आप देखोगे अगस्त 2023 से लेके अक्टूबर 2023 में इस Mutual Fund का परफॉर्मेंस कमजोर रहा है। अब जून 2024 में जो रिटर्न काफ़ी कम देखने को मिला है, जैसे कि आप आंकड़े देख सकते हो बेंचमार्क का और कैटेगरी एवरेज का रिटर्न ज़्यादा है, लेकिन ये जून 2024 में इसका रिटर्न काफ़ी कम रहा है, पिछड़ता हुआ भी नजर आ रहा है, तो काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस से पिछड़ता हुआ नजर आ रहा है। किसी भी मंथ में अगर आप डेटा चेक करोगे तो जितना गैप देखने को मिला है बेंचमार्क और कैटेगरी एवरेज से, उतना ज़्यादा गैप किसी भी मंथ में आपको देखने को नहीं मिल रहा है। इन आंकड़ों से ये तो संकेत मिला है कि जून 2024 में यहाँ पे इस Mutual Fund का परफॉर्मेंस काफ़ी कमज़ोर देखने को मिला है। किन किन कारणों से इस Mutual Fund का रिटर्न कमज़ोर देखने को मिला है?
देखो, सबसे फर्स्ट पॉइंट की बात करते हैं। अगर आप स्मॉल कैप एलोकेशन की बात करोगे quant small cap mutual fund में, तो अब उसमें कमी देखने को मिला है। जी हाँ, यहाँ पे फंड मैनेजर के साइड से स्मॉल कैप एलोकेशन को कम किया गया है, जैसे कि 67.1% से 65.3%, और ये एक नेगेटिव पॉइंट है। अगर स्मॉल कैप में स्मॉल कैप का एलोकेशन ज़्यादा है तो वहाँ पे रिटर्न ज़्यादा बनने का चांस देखने को मिल सकता है। मिड कैप एलोकेशन यहाँ पे ज़्यादा किया गया है 0.7% से 1.4%, जो कि अच्छा है। लार्ज कैप एलोकेशन जो है वो अप हुआ है 24.6 से 31.3%। अगर देखा जाए तो ये फंड के लिए अच्छा है, अच्छा संकेत है कि लार्ज कैप एलोकेशन इंक्रीज हो रहा है। अगर किसी भी Mutual Fund का लार्ज कैप एलोकेशन इंक्रीज हो रहा है तो वहां पे रिटर्न पे इफेक्ट पड़ेगा, वहां पे आपको रिटर्न कम मिलेगा, क्योंकि स्मॉल कैप में यहाँ पे ज़्यादा पैसा बनने का चांस होता है। अब देखो, कैश एलोकेशन की बात करें तो कैश एलोकेशन भी यहाँ पे कम हुआ है, जो 4% के करीब में था वो करीबन 1.8% का आंकड़ा देखने को मिला है। अगर मैंने ये चार पॉइंट को आपके सामने रखा है तो दो नेगेटिव पॉइंट है कि एक जो यहाँ पे देखने को मिल रहा है स्मॉल कैप एलोकेशन कम हुआ है, दूसरा क्या है कि लार्ज कैप एलोकेशन को बढ़ा दिया गया है, और जो एक तीसरा मैं आपके सामने पॉइंट रखना चाहता हूं कि इसमें कैश एलोकेशन डिक्रीज हुआ है। देखो, किसी भी Mutual Fund में, स्पेशली मैं अभी quant small cap mutual fund की बात कर रहा हूं, यहाँ पे अधिकतर समय आप देखे होंगे कि जो यहाँ पे कैश एलोकेशन है 4% 5% देखने को मिलता है कि कोई अपॉर्चुनिटी हो तो हम वहाँ पे स्टॉक्स में इन्वेस्ट करें, जबकि कैश एलोकेशन कम हो Mutual Fund के लिए अच्छा संकेत नहीं है। अब specially small cap mutual fund में अगर आप स्मॉल कैप कम कर रहे हो तो वो भी एक अच्छा संकेत नहीं है रिटर्न के मामले में, और लार्ज कैप एलोकेशन को इंक्रीज करना it means कि Mutual Fund के रिटर्न को आप डिक्रीज कर रहे हो। सेबी ने एक और फरमान जारी किया था कि हर एक स्मॉल कैप Mutual Fund को अपना पूरा month to month data show करना पड़ेगा कि अगर रिडम्पशन का प्रेशर आए तो 25% रिडम्पशन होगा तो कितना दिन समय लगेगा, 50% अगर रिडम्पशन होता है तो कितना दिन समय लगेगा। वैसे में कई ऐसे स्मॉल कैप Mutual Fund ने अपना लार्ज कैप एलोकेशन इंक्रीज किया कि कोई लिक्विडिटी का प्रेशर आए तो हम बच सकें और सबके सामने हम काफ़ी कम रिस्क के साथ अपने डेटा को शो करें। ऐसे में quant small cap mutual fund के साइड से लार्ज कैप के एलोकेशन को इंक्रीज किया गया, जहां से रिटर्न थोड़ा कम होता हुआ देखने को मिला। पॉइंट और मैं बताता हूं, क्वांट के अधिकतर फंड में पहले अदानी के स्टॉक्स का एलोकेशन काफी ज्यादा था। अब अगर आप नोटिस करोगे तो अदानी का स्टॉक्स का एलोकेशन काफी कम है। सिर्फ अगर मैं देखूं तो अदानी पावर का एलोकेशन किसी किसी Mutual Fund में आपको देखने को मिलेगा और किसी भी Mutual Fund में आपको अदानी के स्टॉक्स का एलोकेशन नहीं। अब अगर मैं पिछले एक साल डेढ़ साल का आंकड़ा छोड़ दूं तो अदानी के स्टॉक्स ने क्वांट के अधिकतर Mutual Fund को रिटर्न के मामले में काफी ज्यादा हेल्प किया है, लेकिन अब अदानी के स्टॉक्स में एलोकेशन नहीं है तो रिटर्न कम होता हुआ देखने को मिला है।
अब देखो पूरे ये जो मैंने विश्लेषण रखे, पूरे जो आपके सामने मैंने डेटा रखे, इससे क्या संकेत मिलता है? एक संकेत तो ये कहता है कि जून का महीना कमजोर देखने को मिला। कमजोर it means कि बेंचमार्क और यहाँ पे कैटेगरी एवरेज से काफी कमजोर देखने को मिला है, लेकिन उसके पहले का डाटा अभी भी स्ट्रांग है। अब स्मॉल कैप का एलोकेशन कम हुआ है, लार्ज कैप का एलोकेशन ज्यादा हुआ है और इसका इफेक्ट हमें एक मंथ में देखने को मिला है। लेकिन हम एक मंथ के बेसिस पे किसी Mutual Fund के अगेंस्ट कोई डिसीजन नहीं ले सकते। हम आने वाले समय में Mutual Fund पे पूरा आकलन करते जाएंगे और तीन महीने चार महीने लगातार अगर डेटा काफी कम देखने को मिलेगा रिटर्न के मामले में तो फिर हम एक्शन लेंगे। लेकिन ऐसा नहीं है कि कभी कमजोर नहीं देखने को मिला है। 2023 में हमें लगातार दो से तीन महीने इस Mutual Fund का आंकड़ा रिटर्न के मामले में काफी कमजोर देखने को मिला और फिर रिकवरी किया। तो सिर्फ एक महीने के आंकड़ों के बेसिस पे quant small cap mutual fund के अगेंस्ट हम डिसीजन नहीं लेंगे। मैं मानता हूं रिटर्न कम हो रहा है, लेकिन हमें अभी सितंबर तक का वेट करना चाहिए। लगातार सितंबर तक मैं मंथ टू मंथ डाटा को चेक करूंगा और वाकई में अगर रिटर्न बेंचमार्क और कैटेगरी एवरेज से काफी कम रहा तो हम वहां पे स्ट्रांग डिसीजन ले सकते हैं। आप में से बहुत ऐसे इन्वेस्टर हैं जो quant small cap mutual fund में पैसा लगा के रखे होंगे, लेकिन मैं आपको यहाँ पे भरोसा देना चाहता हूं कि अगर कुछ भी quant small cap mutual fund को लेके मुझे नेगेटिव पॉइंट लगा तो मैं सबसे पहले आपके सामने आऊंगा। ये था वीडियो का विश्लेषण। आप में से बहुत ऐसे इन्वेस्टर हैं जिनके पास कुछ क्वेरी होगा, कमेंट बॉक्स में आ सकते हैं, क्वेरी जनरेट कर सकते हैं। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।